इस महीने का पहला दिन और बहुत बड़ी भर्ती आपके सामने। CGPSC यानी कि लोक सेवा आयोग से बड़ी भर्ती निकलकर आपके सामने आई है। एक प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है। आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि क्या होगी, आवेदन करने की अंतिम तिथि क्या होगी, इसकी सिलेबस क्या है, योग्यता क्या है, सभी चीज़ इस वीडियो में आप सभी को देखने को मिलेगा। जो लोग चैनल पर नए हैं जल्दी से वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि खनिज अधिकारी, सहायक भौमिकीविद एवं खनिज निरीक्षक खनिज साधन विभाग के पद पर सीधी भर्ती के लिए आवेदन जारी किया गया है। यहाँ पर देखिए छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा चौवन पदों पर विज्ञापन जारी किया गया है। इसे कौन-कौन भर सकते हैं, इसकी योग्यता क्या है, सिलेबस क्या है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। देखिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि 15 फरवरी 2022 को दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि 15 फरवरी 2022 को और इसकी अंतिम तिथि क्या होगी, 16 मार्च 2022 को। ठीक है, जैसे कि इस चार्ट पर दिखाई दे रहा होगा कि छत्तीसगढ़ शासन के खनिज संसाधन विभाग अंतर्गत खनिज अधिकारी, सहायक भौमिकीविद एवं खनिज निरीक्षक के पदों पर भर्ती के लिए लोक सेवा आयोग द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन और कितने कितने पद हैं। तो यहाँ पर खनिज अधिकारी से टोटल यहाँ पर 8 पोस्ट दिया गया है। सहायक भौमिकीविद यानी कि बैंक लॉक से टोटल 11 पोस्ट दिया गया है और खनिज निरीक्षक के लिए यहाँ पर 35 पोस्ट दिए गए। तो तीनों को मिलाकर यहाँ पर 54 पोस्ट दिया गया है। ठीक है, पद का नाम एवं शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं तो यहाँ पर पद का नाम है खनिज अधिकारी एवं सहायक भौमिकीविद के लिए। वेतनमान है छप्पन हज़ार एक सौ रुपये और यहाँ पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 5 वर्ष तक की छूट दी गई है। आवश्यक शैक्षणिक अर्हताएं एवं शारीरिक मापदंड की बात करते हैं तो यहाँ पर भूविज्ञान सहित विज्ञान में स्नातक की उपाधि होना आवश्यक है या फिर माइनिंग इंजीनियर में उपाधि होना चाहिए। अब शारीरिक मापदंड की बात करते हैं, यहाँ पर पुरुष के लिए ऊंचाई मांगा गया है 165 सेंटीमीटर और सीने की जो न्यूनतम मांगा गया है 81 सेंटीमीटर सामान्य स्थिति में, और फुलाने पर कम से कम 4 सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए। और महिलाओं के लिए ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, परीक्षा की योजना देखते हैं तो यहाँ पर दो चरण में हुई, प्रथम चरण परीक्षा एवं द्वितीय चरण परीक्षा का साक्षात्कार होगा। परीक्षा यहाँ पर 300 अंकों का होगा, साक्षात्कार 30 नंबर का। ठीक है, तो टोटल यहाँ पर 330 हो जाएगा। परीक्षा में जो वस्तुनिष्ठ प्रकार का एक प्रश्न होगा, जैसे कि यहाँ पर प्रश्नों की संख्या 150 होगी, 3 घंटे का समय होगा और अंक 300 नंबर का होगा। सामान्य भाग एक में क्या होगा, सामान्य ज्ञान होगा जो कि पचास, पचास प्रश्न होंगे जिसमें 100 अंक होंगे। और भाग दो में क्या होगा, भूविज्ञान होगा जिसमें 100 प्रश्न होंगे और 200 अंकों का नंबर होगा।
इस परीक्षा में सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि लिखित या कौशल परीक्षा में अनारक्षित एवं अनारक्षित उपवर्ग के अभ्यर्थियों को कम से कम 33% अंक अर्जित करना अनिवार्य है और साथ ही साथ आरक्षित वर्ग एवं आरक्षित उपवर्ग के अभ्यर्थियों को न्यूनतम 23% अंक अनिवार्य है। सिलेबस की बात करते हैं, यहाँ पर सामान्य ज्ञान के लिए सिलेबस दिखाया गया है। बहुत सारे यहाँ पर सिलेबस है, तो थोड़ा आप इसके वेबसाइट में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर यह जानकारी आपको बहुत ही पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ इसको शेयर करना ना भूलें। आप सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।